दोस्तों, अगर आप सुबह उठकर खाली पेट गुड़ खाते हैं और ऊपर से गुनगुना पानी पीते हैं तो इससे आपको बहुत सारे चौंकाने वाले स्वास्थ्य लाभ मिलेंगे। सबसे पहला फायदा आपको ये होगा कि इससे आपके पूरे शरीर की अंदर से सफाई होगी। गुड़ कुदरती रूप से शरीर की सफाई करता है। इसे खाने से लीवर, फेफड़े, सांस की नली, आंतें, पेट और खाने की नली, इन सभी अंगों की अंदर से सफाई होती है। गुड़ शरीर के अंदर से सभी हानिकारक कणों को बाहर निकाल देता है। इसलिए जो लोग बहुत ज़्यादा प्रदूषित वातावरण में रहते हैं, जैसे फैक्ट्रीज और कोयले की खदान आदि में, उन्हें हर रोज गुड़ खाने की सलाह दी जाती है। यदि आप ज़्यादा प्रदूषित जगह पर रहते हैं, जैसे दिल्ली वगैरह में, तो आपको रोजाना गुड़ ज़रूर खाना चाहिए। इससे आपके शरीर के अंदर से सभी जहरीले पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। गुड़ खाने का दूसरा फायदा आपको यह होगा कि इससे आपका पेट खुलकर साफ होने लगेगा, कब्ज की समस्या ठीक हो जाएगी। गुड़ पेट में पाचक रसों को सक्रिय कर देता है, एक्टिवेट कर देता है, जिससे खाना सही ढंग से हजम होता है और पेट खुलकर साफ होता है। गुड़ खाने का तीसरा फायदा आपको ये होगा कि इससे आपका खून साफ होने लगेगा। गुड़ खून साफ करके स्वास्थ्य को बढ़ाता है, जिससे बीमारियों के होने का खतरा कम होता है। गुड़ खाने का चौथा फायदा आपको ये होगा कि इससे आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाएगी। गुड़ में जिंक, सेलेनियम और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, जो शरीर की बीमारियों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाते हैं। इससे आपको किसी भी तरह के इन्फेक्शन के होने का खतरा कम हो जाता है। अगर आपको सर्दी जुकाम हो जाए तो गुड़ को गर्म पानी में घोलकर इसे गरम-गरम पी लें। इससे आपका सर्दी जुकाम ठीक हो जाएगा, क्योंकि गुड़ गर्म होता है और शरीर के अंदर जाकर गर्माहट देता है। इससे सर्दी जुकाम भाग जाता है। महिलाएं अगर रोजाना गुड़ का सेवन करती हैं तो उन्हें माहवारी के दौरान होने वाली तकलीफ से छुटकारा मिल जाता है। माहवारी के दौरान जो पेट में दर्द होता है, रेगुलरली गुड़ खाने से वह दर्द नहीं होता। गुड़ खाने का पांचवा फायदा आपको यह होगा कि इससे आपके शरीर में खून की कमी दूर हो जाएगी। गुड़ में आयरन और फॉलेट होता है, जो शरीर में खून की कमी को दूर करते हैं। गुड़ खाने से शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ जाती है। गर्भवती महिलाओं को गुड़ जरूर खाना चाहिए, क्योंकि गर्भावस्था के दौरान अक्सर उनके शरीर में खून की कमी हो जाती है, लेकिन रोजाना गुड़ खाने से उनके शरीर में खून की कमी नहीं होगी। गुड़ खाने का छठा फायदा आपको ये होगा कि इससे आपकी आंतें मजबूत बनेगी, क्योंकि इसमें मैग्नीशियम होता है जो इंटेस्टाइनल स्ट्रेंथ को बढ़ाता है। 10 ग्राम गुड़ में 16 एमजी मैग्नीशियम होता है। गुड़ खाने का सातवां फायदा आपको ये होगा कि इससे आपके शरीर का तापमान सही रहेगा। गुड़ नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने में मदद करता है। गुड़ खाने का आठवां फायदा आपको यह होगा कि इससे आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा। गुड़ में पोटेशियम और सोडियम उचित मात्रा में होते हैं, जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर को बनाए रखने में मदद करते हैं। गुड़ खाने का नौवां फायदा आपको ये होगा कि अगर आपको कोई सांस की समस्या है तो इससे वह समस्या ठीक हो जाएगी। गुड़ का नियमित सेवन करने से अस्थमा और ब्रोंकाइटिस जैसी समस्याओं में बहुत आराम मिलता है।
गुड़ खाने का दसवां फायदा ये होगा कि इससे आपके जोड़ों का दर्द ठीक हो जाएगा। अगर आप गुड़ को अदरक के साथ खाते हैं तो इससे जोड़ों का दर्द ठीक हो जाता है। गुड़ खाने का ग्यारहवां फायदा आपको ये होगा कि इससे आपका फालतू वजन धीरे धीरे कम होने लगेगा। गुड़ में पोटेशियम होता है जो आपके शरीर में इलेक्ट्रोलाइट्स का बैलेंस बनाने में मदद करता है, मांसपेशियों को बनाता है और मेटाबॉलिज्म को तेज करता है। पोटेशियम खाने से शरीर में फालतू पानी की मात्रा कम होती है, जिससे आपका वजन कंट्रोल में रहता है। गुड़ खाने का बारहवां फायदा यह है कि इससे आपके शरीर में कमजोरी दूर होती है। जो नॉर्मल सफेद चीनी होती है, उस चीनी में सिंपल कार्बोहाइड्रेट होते हैं जो एकदम से हजम होकर तुरंत खून में पहुंच जाते हैं और तुरंत ऊर्जा देते हैं, लेकिन यह ऊर्जा थोड़े समय के लिए होती है। इसके विपरीत गुड़ में कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो धीरे धीरे हजम होकर धीरे धीरे खून में मिलते हैं और शरीर को लंबे समय तक ऊर्जा देते हैं। इसका यह मतलब भी है कि गुड़ खाने से शुगर लेवल एकदम तेजी से नहीं बढ़ता है, क्योंकि इसमें मौजूद शुगर धीरे धीरे खून में मिलती है, जो लंबे समय तक शरीर को ऊर्जा देती है। इससे आपको पूरे दिन में जो थकान महसूस होती है उससे राहत मिलती है। गुड़ एक कुदरती डायूरेटिक है, यानी यह पेशाब की मात्रा को थोड़ा सा बढ़ा देता है। इससे पेशाब के रास्ते में होने वाला इन्फेक्शन नहीं होता। यह यूरिन ब्लैडर में होने वाली सूजन को भी घटा देता है। दोस्तों, आपको गुड़ के इतने सारे फायदों के बारे में पहले पता था या नहीं, मुझे ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।